वाईगुजी का खालसा, वाईगुजी की फते, साड़ा होंदा दूसरा जड़ा विशा है, ए विशा भी बोथ फिलोस्फिकल है, समझन वाल है, गुरुगरन सहीब नल बोथ रिलेटेड, इननु असी इस आज दे इस टोपिक नो असी शबद विस्माद दे टोपिक नल, इसनु असी समझने, शुरुवात में इस तरह करां के शबद किसे भी जबान दे होन, अखर या अल्फा बैट नल मिल के बंदेने, ए अखरा नु तनहाई दी कैद विच्छों कट देने, अखर नल जदो अखर मिल जन दा है, ओई अखर जड़ा एक बेमानी है, ओ उधे मीन जिने ओ अपने आप बन जन देने, और इस तरह ओजड़े आपसी जड़े बेमानी अफर अखर ने, ओआपसी संजोग ना लोना दे हजारां हजारां, जो उधेने माइने पैदा हो जन देने, मनुख ए अखरां दा या शबदां दा मजदूर भी है, अंजीनियर भी है और आर्कीटेक्ट हुए है, जो जितना शबदां दा माइर है ओ उतना ही, कहन देना, कदर करन वाला मनुख बन जन दा है, सोसाइटी विच, या आलिम फाजल मन्या जन दा है, परमातमा ने मनुख नो सिद्धे तोरते, या सिद्धे रस्ते ते लगाना चाया था, ओ शबदां सुन दी है, ता अरांब विच मनुख धुनिया नूं, आवाजा नूं, संकेता नूं अपनी कम्मिनिकेशन दा जरिया बनावंदा सी, और फिर सब इता जमें जमें वद्धी गई हुए हुए हुए, जेड़े ने उना संकेता दे, उना दुनिया दे, उना इशारे आं दे, अखर बनने शुरू हो गए, और जुग्रुफी कली या बगोलक प्रस्तितिया अनुसार, अलग अलग थामाच, अलग अलग भाशामा जेडिया ने विक्सित हो गई हां, बन गई हां, हिंदूस्तान दे विच विदा, विदां दी गाल करिये तै सब तो पुराणे गरंथ वेद मन्या जान देने, के रेग जडेने, या रिग वेद नूँ इनू के ब्रह्म ने उचारन कीता है, और ऐसे लिए संस्कृत नूँ वेद भाशा क्या जान देने, जमें बाइबल है, जडि या हिब्रू भाशा दे विच ए, कुरान, जडि कुरान मजीद है, वर्भी जडि या देवी भाशा मन्दे ने, पर गुर्मत विच शबद केवल अखरां दे जोड तो नहीं बनिया, बलके या काल पुरख दी आवाज मननी जान दी है गुर्मत दे विच, गुरुनानक साब ने ताई शबद पुछया सी ना, तेरा गुरू कोण है, तेरा गुरू को देखो, समय ना है कि हर धरम एक बुन्यादी मसला, या हर मजब कहलवा, मत कहलवा, एक बुन्यादी मसले तनू समजनतों बगार उसनू समझा नहीं जा सकदा, जिस तरह जे सिखिजम नू समय ना है, ते सानू फिर शबद दी जड़ी फिलोसफी है, उस समय नहीं पाईगी क्योंकि शबद गुरु जेड़े साथे लिविंग गुरु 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 गुरान सहीब ने उना नू उसी शबद गुरु कहन देया, एक गाल जेड़ी मैं अकसर मैंनू चिंतन जर्द ताडेनल मैं करदां इस गाल दा, उदे वी चिंता भी शामिल है, के गुरुनानक स आपने गुरु शबद नू किया, ते चेला किस नू किया, सुर्त नू, अब बाडे नू नहीं किया, बास उनेत्थों ही समाई लो के असी सिरफ मत्थे टेक देनिया, जे सुर्त नहीं लगाई शबद वेच, तो फिर असी कहनने है, वो कह सक देया न, असी गुरु गुरु सब्सेब नू मंदेया, गुरु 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 शबद नू नहीं समझांगे, फिर उसनू असी, मैं सची कहल सुनावा तो उनू, एह हैपन होई आ, सिंगापूर दे बेच, के गुरु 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 शब दा पहला गुरु गुरु मैं चाहिए दे सी होड़े भी गुरु गुर्ण सहब दे के शबद गुरु है जो है पूरी दुनिया दा गुरु है अखीर विच जुनों समागम दे खतम हुंतों बाद उनुं अनुं अनर कीता थे ओ कहन दे मैं दो मिंट गल करनी है ते ओ कहन दे कि I want to ask one thing to sick people मैं कुछ पु उस ही कहा के पूरे हर मुनुख दा पूरी मुनुखता दा गुरु है ओ कहन दा I cannot read it गुरु गंसा वलिशारा करके कह रहे I cannot understand it मैंनु समझ नी सगदा मैंनु पढ़ नी सगदा उन अगला सवाल हो कर दा है के how it can be my guru जै मैंस नु पढ़ नी सगदा मैंस नु समझ नी सगद है मेरा guru के मैं होया मेरे एक दोस्त बैठे सी होत्य होना ने मैंनो आके दस्या ते मैं कै भी यह ता फिर जड़ी problem Chinese Minister ने अपनी कई है यह ता 99.9% मैं किन्ने परसेंटल आवा यह ता सदी भी है सिख्खा दी भी है कि we are not reading it we are not understanding it ठीक है मत्य टेक दे रही है परकर्मा इनी आसी अंदर bangla sahab, Guru Granth Sahib नो नी करते जिन नी आके बाहर nishan साब नो को आन्ने ना कसी अंदर नी रगरते जिन ने बाहर आके जिन नी बाहर आके इस परमपरा नो समझना पेगा और एक ओर शुरू करंदा मेन मक्सद है कि यह सिसा पर शुरू करांदा में मक्सद है कि आसी सम आज दा जड़ा ए वाला टॉपिक है ए ही है उन इंडियन फिलासफी दे लगबग सारे स्कूलना वेच शबद नू ग्यान दा एक सुरोत मने आ गया है कि शबद जड़ा एक ग्यान दा एक मीन है सुरोत है और बगती लेहर दे जिन्नेवी विचारक शबद नू ग्यान विच किती दा या मोक्ष दा मारग है पर गुर्मच विच जड़ों शबद दी चर्चा किती जान दी है तो इदे बड़े अलगला अर्थवी लोग कड़ देने सिक शबदाली विच गुरुगरंस है दे पदा नूवी शबद मन्या गया है इस तरह गुर्बानी ही शबद है ए ज शबद ते प्रभु विच कोई भेद नहीं है ए गुर्णानक साब सानू समझा रहे ने जिस वेले ब्रह्म दी रचना नहीं सी होई शबद उस वेले वी से तो इस गालनू असी आज समय नहीं है डाक्टर साब आज इस टोपिक ते होन गाल करनगे टोपिक दा जड़ा मैं ह पहले वी दसे है शबद विसमाद जिदी असी इस लेक्चर दा ए टॉपिक दा हैडिंग बदलिया पहले साड़ा ए टॉपिक होंदा सी गुर्णानक साब तो लेके गुरुगरंद सहब तक एक जोत ते जोत दा जुगत जुगत उसनों फिर शबद विसमाद रही होना गाल करक से ही है कि इसी शबद गुरु जदों गुरुगरंद सही है कियों कहने है और इसनों शबद सब जिए कि शबद है कि डख सावनों बेंति करांगा क्या हो आओ आओ आपनी सुर्थ नों फिर जेडि इस विड़े विचार होनी है उदे विच केंदरित करिये इस विशे दे सबंद विच शिरी गुरुगरंद सहाव दे की आदेशन केड़ी और दिशा निर्देश देने उसनों अपने मन्च वसाई है शबद दे मोलविच संस्कृत वद है वद दार्थुन दे बोलना कहना वजना वद जिड़ है ये देशी जड़ी पाशा है उदे चे वावेता बब्बा हो जाना है जद वसी दखनियों कारबानी पर दे हैं फिर उसे पाशाई परिवर्तन जड़े ने हो बड़ी गंबीरता ना दरसाए गए ने तुस्य ये देखोगे के कबीर साहब दी जड़ी बावन अखरी यह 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 उड़ा दिता है जज्जा आ गया होते संकेत की दिता है के यह जड़ा है एदा लोग पाशा वे चुचारन जज्जा हो गया है और यह इर्रेलिवेंट हो गया है योग योग जड़ा है जोग बन गया फिर अर्थ अगयर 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 खर बना शब्द बनाए हो यह यह लोग समय लेंदेने इमां पर रुखा दी बानी नाम दी बानी यह राबदी शिफ्त है इत्वं तक उसनों संकोश देंदेने वो ते है यह जड़ा दखनीयों कार वे चाहे ते बावनकरी कभीर साब चाहे और उसने प्रियोजन जड़ेने वो जड़ों कोई समझ लें दे फिर उनूं पदादा अभी गुरूनान साब किन्य बड़े पाशा शास्त्री कोई हाईनी संसार वे पाशा शास्त्री उनने मुकाबले देनी कोई न में ते अंनल पडि कभीर साहब दी उना प्रियोजन कीया उना प्रियोजन है देवनाघ़री वेक वर्नानू कट करना वेकिने वर्नर चाही देनें देवनाघरी जै क्योंकि उनने पाशय हिंदी यह जिनी लिपी देवनाघरी है दखनी उंकार में जनो गुरुनान साहब नमी लिपीदी खो जाए। इस करके देवनागरी दी मुनों रिजेक्शन है। नावीनी बावनकरी दीता, दखनी उंकार बनाता है। कभीर साब ने दिखनी बावनकरी रख्या है। गुरु जीने कभीर साबने कोई 36 और अक्षर ने unne addicted 144 कीता है। गुरु साब ने बंजादा कीता है। वो उन्जाल्दा करके ओजह नाम बावनक reminds नहीं दख़ा है. जही राख दिन दें, पता कि उन्हां कि उन्हांने बावनकर ugsी रिजक्र कें जिक रिक टेंगाय LI्दा. आफिए साःटेट क्राओं साइट फिर्व सफ दो आ है। वो सशे बाइस रूत पाइसे बाइसे भाइसे छृप सब्सक्रास हीते हैं। इसभर करके गंघें तो ज्ञान बनादेने, यन्ये तो ज्यानों बनादेने, ठल्ध है क्यों राया है? पाहला अप्ष्ण अध्द नहीं लगता है। पाहला अख्षर अध्द नहीं लगता हुन्दा कद्धे भी शाध्धी पाश्च, जाय क guitar. देवनागरी विचे न दी वैलिव अद्दे अक्षर दी है जन्यें ते गंगें दी किते भी पूरा नहीं आएगा। अद्द अक्षर अनुनास की वाज जडी चचे चचे दी ते कके कके दी है ओई दे। सो बहुत वड़ा विशिलेशन है उत्थे वावे दी अवाज बब्बेच कि में परिवर्ते तो जन्दिये बहुत सरे प्रमान देके समझाया के वावा जिड़ाई बहुत सावां ते बबबा बन जाना है पर वावा इन्रेलेवेंट नहीं होंदा इस करके वावे नू यह यह वाव जज्जा नहीं कर देता है तो वद्ध दा बन गया बद्ध पर ओधों जदों अवे गे ससा लग गया इदे गे ससा ससा दा मतुन दे सांग सहत या पॉजिटिव अर्थ बनावा से अच्छी तरह कहना अपनी गाल नू अच्छी तरह कहना सा वद्ध सावद सावद हो गया आग्गे मावा हून करके उदा उचारन लोक पाशा विच शबद हो गया इस करके जे को आज सबद पर देता हो गलत नहीं है सबद पर ना गलत नहीं है क्योंकि ससा विगड के शचा हुए है लोक पाशा विच कुछ लोक साही पर दे रहे कुछ शा प आपने आपनों आपनों एकस्प्रेस करना आ गुरुबानी मैं कल वीसी साहब नोग बेंटी किती मैं कि तुसी बहुत अच्छीयां गुरुबानी देश्पन दोचा और इतने सारे सारे पक्खातों विचारां किती हैं मैं कई गुरु गुरु गन्च सहावेच जड़ा लिपी विशलेशन है मैं का मैं यह देती भी कुछ है करें कि मैं देना जुरुबानी मैं करुड़ु गुरु गरंच सावेच अखर दा कंसेप्ट है। किसे पाशा, शास्त्री, को और अखर दा कंसेप्ट नहीं। अक्षर की चीज है। क्योंकि सोचो जे रहा है। अक्षर अख़र उन्दा अभिनाशी जड़ा नश्टना होए। अखर वो चीज है जरी अभिनाशी है, अभिनाशी के विल रब है, अखर ते जम्में ते मरे, कई लिपियां जम्मियां कहीं मरगियां, अखर क्यों क्या है? यह दा कंसेप्ट दिता हुआ है, यह कबीर साफ दी जो बावन अखरी पढ़ दिया है, फिर अखर दा कंसेप्ट मि अखर रहना है, अखर की चीज है, अखर गुरू साब ने रब नु अखर की भी बनाया? द्वख्णिवंकार जपड़, ओंकार नियुगंत가락 लिजिए, ओंकार सैल जपपए, ओंकार बेद निर्मय ओंकार सैल जपए, ओंकार भेजनिर्मय पए, ओंकार приभावन सार, तीन ल लोक दा सार है अक्षर, अक्षर, सबद, ए दो में समान आर्थी हो जंदे ने गुरु गन्सा वेच, अक्षर ते समझ कोई फर्क नी रहे जंदा, क्योंकि किसे टाइम अक्षर दा सिंबल अपने आप वेचे सबद सी दसनवा से, अपनी गल एक्स्प्रेस करनवा से, होर राक्ष अक्र जोर के सब्द बनाए गए दो, तेनलाइना बनियान यहीं, तुछFit देखो उड़ा है तेनलाइना ने तेनलाइना किसे घज दा सिंबल है, क्योंकि, अक्षर ब्रह्म केँ हो है, शब्रह्म केँ है यह जरूर सम्झ लेना चाहिए। शब्द वाहिगरु के मे सी वाक वाक रूपांच पर गट करना चाहूंदा सी तो यह सारी कुद्रत उस दा expression है एक्सप्रेशन है को वाई गरू जी दा ओ जिनी वाई गरू ने जिस करके परकिर्ती पैदा किती है कुद्रत पैदा किती है बनाई उसने दुई कुद्रत पर योजन की है आपने आपनों एक्सप्रेश करना हर चीज दे विच ओ वाई गरू दी डिवाईन परकिर्ती पई हुई है अपने आपनों एक्सप्रेश करना हर पशू हर पंची हर पौदा हर पत्थर हर चीज वो आपने आपनों एक्सप्रेस कर रही है ति आपने आपनों बहुत अच्छी तरां प्रगट करन दी एक्सप्रेस करन दी उधे विचे चेश्टा है इसे करके हर चीज उते खिडाओ उँदा है पुदि दिफुल खिड़ देने हर चीज जवान हुदी एक खेड़ा होंदा है उदेचु, हर चीज अपने आपनों एक्सप्रेस कर दी है, बढ़ापा होंदा एदा एक्सप्रेशन आ गया, चिट्टेवाल हो गया, यह एक्सप्रेशन है, हर चीज एक्सप्रेस कर दी है, यह जड़ी डिवाइन परकिर्ती है, क्यांके हर चीज मनोख व एक्सप्रेस्क दुझे सामने करना वास, लोडा की ने, लोडा की ने एक ओऊ चीज जेरी एक्सफ्रेस करना चाहू दिए, दुझ्जा जेसनों एक्सप्रेशन दिखाना चाहू दिए, ते तीज्या, वो किसे दी जेडी है, किसे दर अभियान हुए可ना चाहू бы यह, अखंड ब्रह्म एका है, वो अखंड है, उनुनु भी भाज़त नहीं किता जाता है, एक कोई लाइन है, ओंकार किदा सुचक है, जगत ब्रह्म ओंजड़ है, ओंवे सीक्वेंस है, हिंदु ओंकार वे सीक्वेंस की रहेगा, आयडा, उडा, ममा, आ उत मा, आ ए जगत, ओ, ओ, ब्रम.ौ मई लाओ अंगरेजी जी भी उसेने कहने आए सी चै और मा ओम ममडा अर्ध है मैं मेंडा अर्ध है जीव. यह ट्रिट्रिन्टी है जडी ओंकार देविच है। यह टृन्टी है। हिंदू- ट्रिन्टी सिक्वेंश भार्च यह जगत ब्रम तजीव। शिख अंकार विज की है, उड़ा पहला वो पाई गुर्दार साब ने जड़ा लिखे न उड़ा वो अंकार ते फिर वोदे नाल, आएडा भालया होदे नाल, यह क्यों लिखे है, ता की सीक्वेंस ना बिगड़ जावे, पाई गुर्दार साब नुम कई लोग जड़े ना गया है, क्यों बिठाया गया है, कि ते ए न समझ लेना आएडा हिंदू अंकार वांग पहला है, शिख अंकार देविच एसे करके पट्टीच लिखे है, सससा है, सोय सिष्टी जिन साथ जी, पहला ओनी गाल करो, जगदी गाल नहीं, लिपी विच भी सवरव प्रथम प्रम प्रमात्मा होना चाहिए, इस करके प्रमात्मा दा देड़ा प्रगट करना वाली चीज उड़ा है, वो सिख अंकार पहलना आएडा बाद, ते मुम्मा उस्नु भाद, पहलना ब्रम, फिर जगत, ते फिर जीव, देड़ा हिंदू अंकार है, इसे करके वो सरगुन हो गया ह क्योंके ओदे वेचे पहला जगता आगया, जगत वेचे आउन करके ओदे सरगुन शुरूप, ते ओदे हम उर्तियां बन गया, ते उसनु जगत तो उच्चा, जदो तुसी करे कमाल दिगल देखोगे, हिंदू ओंकार देवेचे दूजे पासें लाइन उत्तेरी चुकी गई, ब्रह्म जगत वेचे सिमट गया, गुरु साब ने की करांती कीती है, उसनु एद्रों जोड़के फिर लाइन उत्ता उच्चे चुकिया है, जगत उपर ले गए ने, जगत उपर लेके फिर उन्हों सिद्धा उपर नहीं कर दीता, सिद्धा उपर हो जन्दा ते प्रान्तु नहीं, उसनु उच्चा चुकि फिर नीमा लेंदा है, के जगत नो शबंदनी उन्हे टुटे फिर चुकिया, फिर नीमा लेंदा है, जगत उ नीर लेके पर जगत उच निवास करना वाला ब्रह्म है ए महाराजी ने एक पाकिती है, जो मैं एबेनती कर रहा है कि अक्खर किमे बनदा है जिवें सिदार साब ने क्या कि बनदा जिड़ा सी वो पहला जदो हून एक्सप्रेस से उसने करना है एक्सप्रेस से उदा पैदा हो जाना ही उदा एक्सप्रेशन है उने वक्रे वक्रे रूप के उने क्योंकि वह गुरू जिड़ा है वो वक वक र आरना ते सजाना चाओंदा है। मेरी दिश्टी वेच गोरा बंदा सोना है। ते काला बंदा कुरूप है। यह मेरी दिश्टी है। उन्य गोरे दी सुंदर्ता, गोरे रंग दी सुंदर्ता जड़िये काले ते निर्बर कर दिये। इसकर के वास्विक सुंदर्ता जड़िय यह उते काले रंग चे उसनु देखके मैंनू दूज ए गोरा रंग सुंदर लगे है। प्रन्तू ओदे उते माया दा अग्यान चाया है। इस करके आपने आपनू ओवे प्रगट नी कर सकता जिमें ब्रह्म प्रगट कर सकता है। रंग सारो और गुरुनान सामने बावनी था कल्यान करन वासते सारैन पादेश करनवासते समझाई। उन्न दे दिदार थन न करना है उन्ननों सार यह बावनी समझाघना जया जन दी इसी हो ह। बानी रूप सन, शब्द रूप सन, गुर्णान साथ, एक जड़ी बाइबल है, बाइबल दी जड़ी Old New Testament दी चौत्थी पोत्थी है, ओ है St. John दी पोत्थी, गॉस्पल दी चार पोत्थी आने, मैथ्यू दी, मार्क्स दी, ल्योक दी ते जाहन दी, जाहन दी पोत्थी फिलस अफिकल है, दूजियां जरियां ने, ओ जीवनी अधारत ने, स्टोरीज ने, जाहन कहन दा है, आद विच शब्द सी, शब्द प्रमेशर ते नाल सी, शब्द प्रमेशर सी, शब्द देत आरी होया ते साड़े च निमास कीता, शब्द क्राइस्ट बनिया है, शब्दी शब्द बन गया, श्रीरत आर्न करके साड़े बिच आ गया, ईसा मनुख नहीं, ओ हड मासा भनया होया भी शब्द है, ठीक उसी तरह गुर्णान साब शब्द ने इस करके उनना दी पाशा जेड़े समझने वाले नहीं साने, जदो उनना दी दिदार कर लें दे साने, ते उनना दी पाशा समझ लें दे साने, उनना दी बानी समझ लें दे साने, इसर के बानी नी कोई समस्या नी सी है, ना उनना समस्या अर्वदेशां चाहाई, ना उनना समस्या दखन पारत वेच आई, ना उनना समस्या तिवत वेच आई, ना उनना दिले रदा किनने इलाका कि उनना उनने कुमया है, उनना समने पाशा क्यों नहीं आई? क्योंकि ओ आप शब्द प्रगट रूप सन उननने दर्शन दिदार करके मनोखनु जड़ा सी ओ पता लग जन्द सी की कहना चम देने, की कहन देने? उननना दी जबान तो निकली चीज जड़ी सी आरबंदा ही समझ इजड़ा सदार साब जी ने किया सी ना, शब्द पाशावेच फर्क है, पाशामा अनेक ने शब्द एक कोई है, वो शब्द एक होन करके गुर्णान साब दे दिदारी शब्द सन तो मैं ए निवेदन कर रहा है, कि जिमें ए बाइबल दे विच कै इसे तरह गुर्णान सा मैं साब गल्कितों से शुरू किती थी के, उन्ना में जी थी साथे ज फर्क की है, वो जो तूर अन्दर है, वो शुनू एक्स परिश कर सकते ने, जी गुर्णान सा जीदों गुर्ण कि सोमें बादी बाणी पर देए यां तो गुर्णल कि साब देगानी में जीक रिखे है गुरू गर्णसाम दीबानी चपो लिकारוט तरकी बानी आई तेन्ही श्वर्डमी चीनते मिटाई। हम ऊके लिए आप वी है। सुफ़्ाताई आप बेटा है। बन को बरू है। यॉक्षाल कइग पूल है। मैं ते तुसी बैठे हैं ते सब ब्रह्म बैठा है। ये प्रमेशरी बैठा है। ये तुसी समझे हो हर्पजिन सिंग बैठा है, सदार इंदरपाल समझे मैं रिंदरपाल बैठा है। ये दूजा बैठा है, तीजा बैठा है, चौथा बैठा है। नहीं। वासवेचे क्यों तोर क्या है तो गुरुनान साव दे तोर अंदर तो पाव है उन्ना दे बिल्कुल ज़िए प्योर आत्मा चो निकली होई चीज है वो बानी है साधी प्राब्लम कि छे आगी ओ सारा को जो तोर अंदर साधे भी प्या है प्रंतु गों अग्यान ने टाकले है परदे लग गया जे अग्यान ने मेरे उते गलबा पा ना पाया हुए ता इक तो मैंनू एन्यूची बोलन दी लोडनी ते दुझे बोला दे नाला हाथ मारन द अखले है मैं अपने आपनू एक्सप्रेस करन दी हर चेष्टा करना हर चेष्टा करना इस करके श्रीर कैक्षण करने पें देने मैंनू लगदा है कि मेरे को जड़ी पाश है इंकम्पीटेंट है मेरा शब्द अपूर्ण है मैं अपनी गालत तुहानू समझाऊं रवास से अपने श्रीर दा पूरा जोर ला रहे हैं क्यों क्यों के मैंनू पता है जो मेरे अंदर है शायद मैं ओ तोहाडे नारसांजा नहीं कर सकता उन बारकडन मेंचे मेरे उते पाबंदियां लग जान दियाने सिमामा लग जान दियाने अग्यान दियां तो शबद जड़ा है अ अखर जिड़ा है ए वाई गुरु जी दा एक्सप्रेशन है ए अखर ओ आप बनिया है आप क्यों बनिया है क्योंकि उसने अपने आपनों एक्सप्रेस करना है उन्ने मैंनू इत्थे इस करके निपे जया कि उसने हर पजन सिंग नू एक्सप्रेस करना है उसने मैंनू इस करक है कि उसने अपने अपनों मेरे माध्यम राई एक्सप्रेस करना है इस करके जदो मैं अपने अपनों जग्द वेच एक्सप्रेस करना यतन करदा हां तो मैं वाई गरू ने होकम तो ठिर्क जान दा है उथे मेरी उथे हो मैं आजन दी मैं पैचान दा ही नहीं कि एक्सप्रेस kis नों करना जाहिए स्थे कौन न कर लेता हैं मैं अपना श्रीरिक परदर्शन शुरू कर लेता है जद्व क मैंनों पर जिया सी वाईगरु जीने मैंनों मेरे इस रूप राइन अपने आपनों ब्यानकरना सी वाईगरु ने इत्थे फर्क पैगया तो यह जड़ा अक्षर है, यह अक्षर ब्रम इस करके है, रब इस करके है, अबिनासी इस करके है, क्योंकि ए उस दा expression है, ते अक्रानू संजो संजो के, जड़ी बहुत सुंदर चीज बनी, और शब्द बनया, इस करके शब्द जड़ा है, ए प्रमेशर आप है, वाईगरु आप है प्रमे शबद। वाईगरु आप है प्रमे शबद। वाईगरु आप है रिगवेद दे बहुत देववाद विच एक देववाद है एक देव है ते बहुत सारे ने प्रणतु हो एक देव जनता है। जदो मैं गुरु गन साव देखता है ते एक देवते ने ओकेड़े बन गए ने नाम, शबद, होकम। ते जदो इन दे पिछे जाओ गयो इरिगवेद वाली सिती जदो नाम दी गल करोगे नाम परमेश्र हो जाएगा। जदो असी गाले शबद दी करांगे ते शबद परमात्मा ते जदो असी होकम दी गल करांगे ता होकम परमात्मा हर चीज परमेश्र बन जाएगी जेडी। क्यों बन जाएगी क्योंके सारियां ए ओधियां किरना उसनों ब्यान कर दियाने परिपूर्ण किरना हन। जदो असे इन दे पिछे जान दा यतन कर दे हां ते ब्रम रूप हो जान दियाने होकम भी रभ हो जान दा है नाम भी रभ हो जान दा है ते शबद भी रभ हो जान है अक्षर विराब हो जन्दा है तो साथे चे बड़ी अग्यानता है कई ये कह दिन गभी नहीं देवी देवते बुनाते इस तरह भी लोग ग्यान कर लें देने मैं अमेरिका वेचे के डिसकुशन सी टीवी ते ते मैं क्या भी जिराइश दसमकांते सी मैं क्या कि गुरू गंच साब केवल सिखांदा गरंथ नहीं वह सारी मनुखता दा घर तर्मगरंत है सारी मनुखता दी अघवाई कर नवासे माराजी ने बनाया है इसकरके शिर्फ शिख्ण दा नहीं दूज़े दिन काफी सारे बंदे कठे होंके परवंदक को आ आगे ता पाशन कर रहें ते कहन रहें सिख्ण दा गुरू इनी गु कोई नहीं। इस करके इनु कोई आ ना समझ लवे कि नाम ते देवते बनाते ने। मैं क्या है जी में रिग देव वेद वेच ब्रह्म दे परिचारक देवते ने। इसी तरह गुरु गुर्ण साव वेच जड़ा है ओ सथूल देवते नहीं हैं। इसी नाम जड़ा है ओ ये इसी नाम नहीं देव देव का ओन है, ब्रह्म, परमात्मा देव का ओन है। रिबार ये इस इतनी संकीर उन्ता था राम देव साड़े आ गी है। लोग कहें है गुरु नानक देव का होगματα है ते ये इंदू बन जनानगे। अंकद को वोग के अर्जन देव का होग 74ications के त पानक देो, पाई गुरुदाजट साब लिखी जाना, पर अधुब सारे पुराने गरंथां जे लिखिया है, परन्तु उन्हां नहीं की कर देता है, गुरुणान साब, गुरु अंगत साब, इस तरह बनाता है, यसे तरह गुरु अर्जन देव साब बनाता है, कि एक ट ते वो समधूर नहीं जदों के विकेंड के कि ते ना जगर सिंग ला दियो गुरुनान सिंग बना दिये क्यों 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 कि मैं पहला किया सी कि अपनी बुद्धी अनुसार जड़ा है गुरु नूं बनाना चाहूं देया तो मेरा पाव एक हैंदा नहीं भी देवी देवते नहीं देवदा ते मतलब उन्दा कि ये प्रकाश देन वाला है देवदार था कि ये प्रकाश जड़ा प्रकाश देवे दिविया का हुन है प्रकाश मान ते देव का हुन है जड़ा प्रकाश दिंदा है गुरुनान सा प्र काश देजे ने इस करके उनने देव कहना की पाप है. तो देवता शब्द जिन मानस्ते देवते की ये करतना लागी वार. हुने थे मतलब ये थोड़ा है कि गुरु ओ है जैसे ने मनुखा तो हिंदू बनाते. जो देवता दार्थ हिंदू ही करना है थे फिर ते थे असादी जिवारी रिजेक्ट कर दे हैंगे. तो देव शब्द जड़ा है. शब्द ए अपने आपे इस ता अर्थ समझें दी लोड़ा है. गुरु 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 नान साब जरूर कहना चाहिदा है. उननों तो नाम नहीं विगारना चाहिदा है. और एस एक नाल ओ तो गुरु ह जड़ा है जड़ा तर्मनमा लेके आया है तर्मदेशन साबक ने. इस करके किसे पुराने तर्मदेव विच उनना नूं फिट कीता ही नहीं जा सकता. ते उनना दे नाम नाल देव लिखन नाल असी कहिए भी ये देनाल कोई पाप हो जाएगा ते मैं समिना भी इस साड़ी उकाई है. सो मेरा ए निवेदन है कि जड़ा शब्द है, शब्द नाम, हुकम, अक्खर इस सारे दे सारे जड़ों से पिछे जामांगे एक रूपी हो जाना ते नाम हुकम बन जाना है, नाम ही शब्द बन जाना है, ते जड़ा है नाम ही अक्खर बन जाना है, अक्खर भी नामी बन जादा है जेड़ी गल है तेड़ी सदासाब ने क्या भी विस्माद भी गल मैं नहीं करदा क्योंकि विस्माद दा टॉपिक होर है शब्द विस्माद के में है अपने आप जो विस्माद ते इस कर किया है कि सारी मनुखता दी अगवाई जेड़ी है और इस स्रिष् बंदा उत्म क्यों है जातियें वीचिंए क्योंकि बंदे कोल शब्द है, इस अंतिव मतर्ब की होर किसे कोल शब्द नहीं नहीं, गुरु साब ने कया हरहट भी तू तू करें वह बेजान चीज कोल विए शब्द है, मेरे कोल मैं शब्द नूं शिंगारया, सववारया, सज आया बंदा जिड़ा है इस ए शब्दी उत्मता तक पहुंच गया ना इस करके होर जो निया ना रोए सरदार बन गया ए देको ले शब्द ए हो जिया है कि ए एथे बैठा जिड़ा है कमांड देवेगा ते उत्ते कुमदे जड़े इने छड़े होए राख तने वो मंगलते क अला लै जएगा इतरी बैठा कमांड शब्द देवेगा शब्द रभ तो मेरे तक पहुंस सगता है इस गाल नूं समझ लोगाट ए गया गह एथे ड़ो जड़ो है दो किरेंसे माध्यम देड़ो है ओ मेरे मेरे शब्दी कमार जड़ी है मंगल तो उत्ते तक पहुंच सकती है ता रब दा शब्द जड़ा है उदा मेरे ना सबंद किवे नहीं हो सकता है शब्द ही इस रिष्टी दा सार है इसनू असी अपने सथूल विग्यान का परमाना द्वारा ही अपने शब्द कर सकती है ते व वर ही है सारा जितना कमुनिकेशन है जितने साड राण पूक यह सब चुकी enfin सभ के दिनहें राण चल रहे हैं और इथ्टउ लेके साड़ा है यह मंगल तक साड़ा संचार है तक दिन रहाए हो शब्द ना रहा है दे थोड़ा से बंदे क сек perí जाण दिये जे बिशी इन्वी शब्द ही कंट्रोल करी जा रहे है, जो चवंदे ने तो तस्वीर लेनी है, तो लेनी है, तो मिटी पुटनी है, उदा प्रीखन करके थल्ले पेजना है, वो सारा दा सारा कुछ शब्द देना हो रहा है, यह आपने आपच विस्माद है, दूजी चीज, शब्द गुरु है, यह असी जे यह सोच दे हुए, कि यह पैचान असा किती है, सिख गुरु साय बाणने किती है, तो मैं समझदां कि फिर साड़ा माइंड थोड़ा संकीर्न हो जाएगा, जितने वी संसार दे विच तार्मिक पंथ हन, उन्ना विच जेड़े रबनों मनन वाले ने, ओ सारे द सारे रब दी बानी विच विश्वास कर देने, रब बोलदा है, रब कोई मृत चीज नहीं है, रब कोई मर्योई चीज नहीं है, रब सजीव है, ओ बोलदा है, ओ दा पगत जेड़ा है, सुनदा है उस अवाज नू, ओ पगत जेड़ा है, तो पगत जेड़ा है, तो पगत गरूर चड़े, गोबिन आए ला, आखे किएंदा है, केंदे है नाम देवनू चाहें, तर निए खोट्डी करो, तो कहें, मैं तर्ठी-बुठी कर देना, चाहें, त्युश्यों मूझी गऊ देवन जो आए, तू चंदा groskan Tallliche recoar, हैं. जो गलबत कर दै तो तन हें कहने हैं. जो गलबत करनी ना जानदा हो ऊवे ते फिर नामदेव नू किवे शुनें ते till theMeval का नामदेव खिवें प साना दो किवे असी मनियां के रब्दी बानी है, क्वें गुरु साब मन कर दा दो कि रब्दी बानी हैा। मेरी बांदी पगत चुड़ाव है बांदी पगत न चूटा है मोह यह रब दी गलबात है तो रब जड़ा है आपने सेवका नाल गलबात करदा है यह पुराने तो पुराने तर्मगरन्था दा विचार है मुसा माउंट होरब एक पहाड है मिसर तो दोड़या जान बचान वास से इस इस इलाके चाह गया थे विया हो गया कि पुजारी दी कुड़ी न पुजारी दे कारवेच रहना शुरू कर देता पेड़ा बकरियां चार जांदा सी चार के लेया उनियां एक दिन पेड़ा बकर चार जांदा पहाड़ी दे विच एक चारी सी चारी च्यों लाइट निकली उसने सुचा है बड़ी विचितर लाइट है वेखा नेड़े जाके की चीज़ है नेड़े गया ते आवाज आई जुत्यां पिछे उतार दे क्योंकि मैं तेरा परमात्मा बोल रहा है एप वितर कोल जा ते मिसर दी गुलामी तो अपनी यहुदी काम नो तो आजाद कर उसने क्या मैं कि मैं कि मैं करा सकता मेरी काम ते बड़ी गुलामी दे बंदना चाहो कि मैं छटन के उसने क्या ते नो दस चक्तिया ने उनने क्या तेरा नाम ही नही जान दे हो मेरी काम ते होर नाम न तेनौ जान दी है। उनन मैं कवाँगह, यहौवा मिलिया सी। उनन कर दे किए यहौवा साठा ओरभी नहीँ। Fyr मैं की कवाँगह। कहन दे उननौ कहना मैं, ओई हां rash当 in जो हां मैं ओई हां जो हां तो, जाकर हो यहुदी, उसने, उन्हें किया तो अनो रभ ने की किया सी, उसने किया मैंनू मैंनो uhi हां जो हां वो कहने लगे हाँ रब इसे तरह कहने है जो अपने सेवक नो मिल दा है पाव की है नाम ताम बदर मेरी होंद है एक कोई हम है चाहिए उसनों तुसी आलशेदा ही कहलो ते चाहिए तुसी उसनों यहुआ कहलो ते चाहिए तुसी उसनों यहुआ कहलो ते चाहिए कुछ भी कह तो मौजिज दे नाल गल बात रब ने की थी अपनी काउनों कड ले आया रसे विच रुके सिनाई पहाड ते चला गया बहुत उच्छा पहाड से उपर बदल चाय वेशन दो-तिन दिन थल्ले नहीं उतरया ते लोका ने सोचिया के बदला दी अग विच बिजली विच वो मर गया है कि ते बिजली नारे सकर के थले नहीं आएगा पढन तू जिदो उँ आया पत्थर दे दो टुकड़े लेख आया आया एक दस हुक्म जड़े ने इना दे उत्ट टाॉरेत बनी है टाॉरा बने है ते तैूरेत नियाँ पंच पोस्टियां जड़ी आने इसनों ओ रब दी बारिग केंदये ने सारी बाइबल जड़ी है औ सिनों इरबас दी बारिग केंदय refers जड़ी ओड़ टेस्टामेंट ए हुन ए ज़िն यहां टेंन कमांडमेंज्स तन ए ज़िन पत्थर तन इननुल रुमालियां चल पेटके रखिया उनने रुमालिया चल पेटके एक संदूक वजी बंद किता जेरा वोली आर्क बनेया जिसनुल क्या ज़िन्द सी वोली आर्क नेमदा संदूक नेम दा शरा दा सब जेडियो सुले शरा है जेड़ा रबनाल उनन दा एक पैक्ट होया है कोवनेंट जिनू कहते है तो उनना क्या भी ए नेम दा सुन्दूक है कौम दी अगवाई उनना समयाच जिवे आज जैसी नगर कीतन करना थे कि महाराज दा प्रकाश स्वारी करके महाराज दी इस से इतना इसाधी परंप्रा नहीं है यह मनोख दी परंप्रा है राबद मनन वाले मनोख दी परंप्रा है कि उनना ने काफलेंदे अगे हमेशा होली आर्क लजाया जन्रा सी, खोली आर्क दी छतर चाया वे चलते सा, मौजज ने अग्गे जोश्वा नू पैगंबर थापया, उस नू पैगंबर नू थापया जदू, तो सिर्फ आपने वलो असीसा दे के या इस तरह नहीं किता, जिवे गुरु ओविन से महाराज जड़े न उन्हाने गुरु अन्सवदा कीता, परकाश संगत नू बुलाया, ते फिर कह दिता भी सब सिखन को हुकम है, गुरु मानने उकरंत, इस तरह जोश्वा नू लागया, होली आर्क को उठी जा कि क्या हूं तू कौम दी अगवाही करेंगा, और उस विचों परकाश निकलिय उस होली आर्क की चूं ते ओदी विच परवीश कर गया, पेगंबर दी शक्ती कि थों आगी, रब दी बानी चूं, रब दे हुकम चूं, इस तरह कुरान श्रीफ है, कुरान श्रीफ किते वी एक स्थां ते एगल नहीं आई, के मैं मुहम्मद तुहानू एहुकम करदा, य तो आनू सला कर देना, सब थावाते अल्ला ही बूलते है, पेघंबर नू कह देना, जआ अपने लोकानों एगल कह दे, ते लोकानों कुदे कुदे सिद्ध कह देना, के पेघंबर जो कह Anda तो उसी यह दिकाल मननी है, जो पेघंबर ऑदे अनुसारर चलना है, तो उ कह देन चौदांशवद ऐसे ने जिनादा कोई अर्थ ला नहीं सकता क्याउं नहीं अर्थ बन दा क्योंकि ओ कहने दे कि ए अर्थ इसका अर्के नहीं बन दे ए निशानी है कि ए रबदी बोली है ते रबदो आई होई कुरान है इसे तरह वेद सदा साथ ने दस्या सी ब्रह्म तो आया है, जिन्ना रिशियां दे नाम ने, ओ मंतर द्रश्टा रिश्टी ने, जिन्ना ने मंतर वेखे होए ने, मंतर बनाये नहीं, जिन्ना रिशियां दे नाम ने, जिन्ना रिशियां दे नाम ते मंतर हन, उन्ना ने मंतर वेखे ने, जदो आये ब्रह्म को लो, उन्हा पास उन्हाने वेखे दर्शन कीते, दर्शन करके फिर उन्हाने उन्हाने याद करके अग्गे अग्गे पड़ाया है, इस करके शुनुत। वेखो परंप्रामा ओधिने, गुरुनानग साइब जदो जर्म साखी वे वीचे कहते ने के मुर्दान्यय रभाव वज्भानी आई है ति इस तरहा ना जफ्रॉम्ड बानी दिश्री है। गुरुनाल साहब भी बाणी दर्षन रहा हैं, दर्षन करके आफ ताहें अगे हैं इस ताहें रहा है कि नЁदichen बाणी दर्षन को रहा हैं हजरत महम्मद साहब हिरा परबदी गुफा वेच जाके ते बंदगी करया का देशन एक दिन फिरिष्टा जबराईल आया वही सामने रखी कहने पढ़ एसनू वो कहने कि मैं पढ़ना नहीं जानदा कहने पढ़ एसनू रबदेना ते उन्हें किया मैं तो नुपते मैं उम्म आगा है सो बानी जड़ी है ए जिस्वी मापुर्षदा रब्य ची विश्वास सी उसने किया कि जो उस दे बचन हन ए बानी ब्रह्म दी है उस दी नहीं है एदे विच्छ मैं समझता है जेड़े यहूदी सन वो सफल रहे है वो पैगंबर पूजा विच कदे नहीं पहे है ना पैगंबरां दिया मूर्षियं बनाई या ना पैगंबरां दिया पूजा की थी क्रिस्टैनिटी विच आके शब्द थोड़ा कमजोर पैगया है हलांके मैं जिनी पहला परमान देता है कि यह लिख्या होया है प्रन्तु ओथे शरीर जिड़ा है शरीर दा प्रभाव इतना वद गया कि शब्द उस विच गुम हो गया इस करके बाइबल दा जिड़ा दू जिगा रवीख्या जिड़ा छेसाओ ज ऑन दिड़ा देकंचीटार पर दो ना फेध की चव्द नो नार रखन जदो उनना दी श्रीयत नहीं आगी, जदो उनना तरम बखरा हो गया जी हुदियान आलो, तो उनना नुचाइदा सी जिवे सिख जड़े ने उनना दे तरम गरंथा में चुन वेद शामल नहीं, कुरान श्रीफ जदो आगी तो उनना ने बाइबल दा असर चाहती उनना ने ना नूट टेस्टामेंट रखी ना ओल्ड टेस्टामेंट रखी, Christianity ने ओल्ड टेस्टामेंट क्यों रखी, क्योंकि देदे परभाव विच जड़ा शब्द सी उनना को कमजोर पागया, तो जड़ा रिच शब्द सी ओल्ड टेस्टामेंट उनना रखना उनना द तो उचे किसम दा शब्द है और शब्द दा सिधान्ट जड़ा है और तौरेतियां पांज पोथियां पिछ सथापत उजन्द है कि शब्द उच्छा है और पैगंबर जड़ा है शब्द तो थल्ले है ए ओदेवे सिद्ध उजन्द है परन्तु ए चीछ जड़ी है निव टे जड़ा है कि शिरियत है यहोथियां वहासे है परन्तु जड़ा ही जड़ा कि से होर्नी काई हुए यह मगरॉं आके केवल सिख थर्म नेहां कै शिक्ख ठरमते यहूदी ठरमते क्रेक्टर वेचे भी जिनियां बहुत समान ता महारे है। शब्द पूज के आजान सी यहूदीयानु। जदो कुरान वेच उना दी गल कीती है तो उनननों पोथियां वाले के या पुस्त का वाले के है। उन अंद नाम यहुदी जिते नहीं लिखना होते पूथियां वाले कहता है, पुस्कां वाले कहता है, तो गुरु महराज सचे पार्षा श्री हजूर ने जद उसी सिद्ध गोश्टी पर दें पारिएंगे, सिद्ध गोश्टी जिरी है ए दो पा गांचा गोश्टी जिन ते आणना वेखांगे, पहला पा आगजड़ है, ओ चर्चा है सिद्धा नाल, ते दुझा पा आगजड़ है, ओ है नाथा नाल, चर्चा जिरी अचल बटाले चे होई, या होर थामान ते ही, ओदा सार जड़ है, ओदी समरी, ओ दुझा पा गई, गुरु जी ने शुरूव च ऑची क्या पवियाए साच सुचा होए, साच शब्द बिन मुक्ति ना कोई, मुक्ति मुक्ति कोई नी मिल सथी, जड़ों टक बंदेर कोड सचा शब्द नहीं है, हूँ एक समझ लेना चाहिए है, जड़ा साधे कोड़ शब्द है, साधे कोड़ जो साधे यतना नल, आस ही express कीता है, वो साच्चा शब्द नहीं है, वो माया अधार्त शब्द है, इसकर करके साधियां बनाई जाँ किताब में, साधे हिसाव तब, ए माया वाले ने, संसार वाले ने, ए ग्यान चाहे तर्वंदा भी होए, वो संसारक पद्र थे ज्यान है, क्यों, क्योंके मैं पहले कहा थी, के जदों असी एक्सप्रेस कर दे हैं, साधे एक्सप्रेशन बिंच नालनाल एनाल अगयान आजन्द है, जेड़ा गुरुद नू शमन उचारन कर दा है, उस होडे ओदे विचों अग्यान माइने सुन्दा है क्योंकि ओ तोर अंदरों जिमें सी तिमें बार निकली है मेरे अंदर तोर अंदर ते जुरूर है क्योंकि अंतर खोटा अमर्त परयासी कहने हो ते मौझूद है ऑच नू अंदरू, एक्सप्रेस मैं नहीं कर सकता, चाहे मैं किन्हें उच्छा साध कपान जमा, गुरू आंगे, एक्सप्रेस नहीं कर सकता है, तो देविच किते ना किते सिखवाला अग्यान आई जाना है तो गुरु जड़ा है ओ परिपूर्न है इस करके ओ परफेक्ट होन करके परिपूर्न होन करके ओ जड़ा परकाश अंदर है शबदध उसनों शुद्रूप बिचबार लेया हून दा है इस करके साच शबद के ओ परसिद्ध पंक्तियान इत्थो नाथाना चर्चा अरंभ हुं दिया है नास जिने स्वाल कर देने क्योंकि तुसी त्यानल देखोगे पहला पा आग जड़ा प्रशना दा है ए प्रशन फिर अग्गे जाके ते प्रशन बंद हो जब देने फिर गुरु साब नाम दी में मानमोखदी दशा ते गुर्मोखदी उच्ची स्थिती इन अनु काफी सारियां पाउडियां चा ब्यान कर देने कोई स्वाल नहीं होंता एदा मतलब है स्वाल रुक गयने इत्थे गोश्टी अग्गे गुरु जी अपना मात जड़ा है ओ दासरे ने गोश्टी जड़ी ह है ओ बंद हो गी है फिर द्वारा गोश्टी शुरू एंदिये कवन मूल कवन मत वेला कवन गुरु जिसका तू चेला इत्थों फिर स्वाल शुरू हो जागी है ए जड़ा है ए जदमासी पादी पार दिया ना कवन मूल कवन मत वेला तो ए बड़ा सपश्टा है कि ए ऐनकमते भी ओई है, प्रंतु जेडी चर्चा एक सुमेर ते होई है, और सिध्वनानल होई है, और नाथानल नही है, ओ सिध्ण होनल बोदी सिध्द। को में भूह हिवारिपा थै लुह हारिपा, लुहारिपा ए सिध्द है ए नास नही है। चरपट जिड़ा है यह भी सिद्ध नास नहीं, चरपट पा, लोहारी पा, ज़ा लोहारी पा होया है। जड़े नार सन ए छिछोरे सन ए साद सिद्धा मर गे उच्चे सादक नहीं सन इस करके इन नार जड़ी चर्चा होई ओधे तलखी वी सी ओधे पाई गुरुदास जी यह भी कहने ने भी गुरु साब ने किया बबाबा बोले पंगरीनात रिमा कुछ जी आई यह भी लिख सी तो एथे जड़ो स्वाल शुरूए कवण अरंब कवण मत्ति वेला कवण गुरु जिसका तू चेला तो ए स्वाल गौर्ख नास दी बाणी मेंचे खूब हूदर जाए अगला जवाब जड़ा गुरु साब ने दिता ओवी दर जाए कवण अरंब सत्गुरु मत्त वेला कुरु सुरु तून चेला स्वाल में मे जवाब लो चादा मिल जनके ने संशा पइदा हो स्वाड़ के ऐ गौर्ख बानी हिच आय या गौरु गंध साब जो गौर्ख बानी हिच गय तो मेरा बेनती आ थे वे के गौरु साब जे ने गोश्टी हिच उन भीया उनह पता है जवाब देना के में हैं क्योंकि जदों जे मेरी किसे नाल चर्चा हो रही है न मुसल्मान नाल ते मुसल्मान नाल चर्चा तुसी देखोगे गुरू गोविंसे माराज जी दी एक चर्चा है ओदा पत्तर आया ते गुरू गोविंसे माराज जी देने फिर ओदा जवाब पह और ने एक है कितेन कहा ने उन्हाने फिरदावसी नू कोप कर देता, फार्सी दे लोकान नू कोप कर देता, बढ़ी लोकान नूा जिन्ना इख संभ अवरीजियव सवचधा से, पार्थ है नू Tech of तुझे बंदेना जब चर्चा करने आजी गुरु साव दी बानी कोट करने आज ते ओसम अचनु बंदेनी ते ज़े ओदे मात बिच्चों एक ते ज़े इंदूना चर्चा या ते उनुके ये वेद वेचे लिखे ते ओं कहेंगा हाँ ठीक है जो कहरे हो ठीक है गुरु नान संद्सत्त गुरु मत बेला शब्द गुरु सुर्तितुनी चेला तुस्ते शाजव दी ध्वनि शiadव स्वत द संवरु ध्वनि जरी शाव दीकार अगर्च आगरसर्त नहीं है राव दYeए बंदी ध्वन्हें ओदेए वेचे आपनी सुर्तिनों लेन करने शयव दीक meaning है, सिद्ध शब्द किस कहा दें दे, होर गल से, कहने शब्दी ध्वनी, शब्दी ध्वनी दा मतलब है, जड़ा ओधे पिछी परकाश है, केवल बारला बारला शब्द धर्शनी कर लेना, ओधे ध्वनी वेच अपनी सुर्ती नू लियन करना है, शब्द मुल तक पहुंच दे चेष्टा करनी है, ताँ जाके जड़ा है, ओ तुसी शब्द गुरु दे वे आश्रे चल सकोगे, तो ऐसे तरह बानी जड़ी सारी है, बानी गुरु गुरु है बानी, आसे इतिहास पढ़ांगे, ते हर गुरु पात्षा महराज जी ने गुरु गंज साव दी बानी सतकार कीता है, और गुरु गंज साव महराजी ने गुरु गदी जड़ी है, इतिहासक तोरते, लोकां दे बिलकल सामने, पर तक तोरते, गुरु गोविंस जी ने अक्तूबर 1708 विच गुरु गंज साव ने गुरु गुरु आई देती है, तो एक जड़ी एक ते है, दान से स्थाबट करता है, जैसी मैं आवे खासम की बानी तैसरा करी, ग्यान विलालो, उन्होंने किया कि जो कुझ परमेश्य बनुआ है, हूँ आपनों बोल ना जानदा, बानी चिलिखे है, हूँ आपनों बोल ना जानदा, मैं कहा सब, होकमाओ जी हो, जो ब्रह्म ने आ रखे है, मैं ओ तो आन सुना रहे हैं, तो गुरु साब महराज जी दी सारी बानी चिलिए है, ओ दे विचे गुरु गर्ण साब नू गुरु मनन दे उत्ते जड़ा है, ओ बहुत ज़्यादा जोर दिता है, शब्द गुरु साधी अगवाई कर दा है, और एक त्यान रखन जा सुना गुरु गर्ण साब जी नू गुरु कहने हैं, तो एक चीज होर बहुत त्यान से रखने माली है, शिखाना एक सुवाल सी, जी दा कभी सैना पतिन लिखा है, महराज गुरु गुरु गोपिन से जी नू सिखाने किया, कि जदो नौ पात्षाय यां ताक गुरु स तुसी कह रहे हो कि जोती जोत विली इंता हुन रब दा हुकम अ काल दा आयात जाना है, काल वेच विली नौन है, हुन दसो तो आड़े पिछ गुरु कौन होवेगा, ते उननने क्या सी, कि खाल्स ही सो है, मा मकामा बक्ष कियो खाल्स को जामा, श्रीर में अपना खाल से न देता है, जेड़ा गुरु है ना, गुरु गोबिन से माराज या गुरुनान सा माराज, वो कि में पूरे हो पूरा उननना शुरूब के इंप्रगश उन्द है, गरंथ ते पंथ दो में कठे हो जन, गरंथ ते पंथ, पंथ गुरु दा स्रीर है, गुरु दी काया है, उस तियुकति उन्दा है विधी, परचारदी विधी, उनके निये जुगती, टंग। ते दूज़ा है जोती जिदा परकाश करना है। जुगती खाल से cay है, इसक בחासा गुरु है तो जोती जेरी है ओ, गुरुगरंच साथ महराज जी महराज जी है, तो आए महराज जी, उन जे गुरुगरंच साथे जगह ँर रक दिया, होगाराज। राख दिये गरवर हो जने काम, साधा काम किसे गरवर हो गया है, खालसा गुरुदा शरीर सी, ते असी शरीर वांग पूजा गुरुगन साभ जीदी शुरू कर देती है, एक गल्थ काम हो गया है, खालसे नहीं टुट गया, खालसे दे शरीर के दर्शन ने, दिदार खालसे क पूजा अकाल की पर्चा, शब्द का दिदार खाल्से का, ते असी जड़ा खाल्से दा दिदार करना थी उदे भूल गया है, खाल्सा सामने वाया थे मन में बुरे पाव, गालां कटनिया क्योंके वैर विरोध नाली पर गया है, खाल्से दे दिदार तो टुट गया है, ओ ख खाल्से दा दिदार गुरु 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 दारेदा दिदार करने वो खाल से चो होएगा उनने पांजे की कारांदा दिदार करने वो खाल से वी चो होएगा बहुत बहुत तनवाद वाहिगरुजी का खाल साथ वाहिगरुजी का दनवाद डक्टर साथ शबद विसमाद डक्टर साथ गाल कारेशन एक गाल जड़ी डक सब ने क्रिस्चानटी दे हवाले विच की थी के शबद जड़ है ओ देही दे अगे फिका पह रहा है जित्थों क्रिस्चानटी दे विच जो ए गिरावट आई तो मैं नू फिर अपना लगया के कुम्मी तो रते सब्सक्राइब के शबद ने के अपने आपनों एक्सप्रेस करना ओ शब्दा रही करना जिरी गलवार वार डक्ट सब कह रहे से एक उंदे जंगल राज एक उंदे मनुखी समाज दा सिधान कानून जंगल दा कनून है इत और बे इतन या मार दो या मर जाओ और जड़ा मनु या अपने अपनों डिफाइन करन दी तो अडेच समरता हो है नीता लोग तो अननों डिफाइन करन गे बुद्धिजम में चाही क्या सी ना अप दीपो भव अपने दीवे आप बनो गुर्णानक साब ने भी यह गाल किती है जो दो शबद दी गाल जड़ी उन्हा ने किती यह के शबद दे लाड़ लगो एक गल आंदी है कि जि मैं हुन जि मैं पहले एक शारा दिता है कोमी तो उरते ता ना समझी कारण जिड़ा सिख अभियास है उस विछ दोश पैदा हो गए ने अपमनी है और एक कोर्स दा शुरुवात दा जिड़ा चिंतन होया ओ इसे गाल विच्चो निकलिया के जिड़ा शबद तो असी दूर हुन दे जा रहे हैं सिख्खी नू गाल नू समझ ना है मेरी गाल नू सिख्खी नू जनम नाल सबंदत एक नसल नुमा कौम दे रूविच तर्जमाना सी शुरू कार दिता है जटां भापयां रामगडियां मजबिय दे विच्च असी बंडे गयां और एजड़ा सिक्की दे जड़ा पेड है ओ खाली हो गया और इस सारी इस गाल दे विच्च जड़ा धरम है लिखन वाले नू लिखिया जड़ा धरम से सेंग है ओ पिछे रहे गया जड़ी दरम दी गाल सी ओ अपां उस तों दूर हूंदे जा रहे हैं या हो गयां तो विद्वान ने किया सी के सानु इस कबाईली जिनेटिक खलसतों अजाद होना है शबद ही शर्न विच आए बिना सिख्खी विच सहज परवेश नहीं हो सक्दा ये फार ग्रंटेड असी ले ले ये गाल बाई मनी सिंग वल्लों लिख्खी होई गुरु गुवीन सिंग साब वल्लों लिखवाई बगत माला वेची कंकत है के गुरुनानक साब नू सिख्खाने बेंती किती सी के कोई ऐसी जुगत करो दसो के ऐसी तवड़े तुम विच्ड़ी है ना फिजिकली गुरुनानक साब ने यही क्या सी ना के शरीर नल जुड़ोगे तो हमेशा विच्ड़ोगे शबद नल जुड़ोगे कदे भी नहीं विच्ड़ोगे ए जड़ा आज दा साड़ा टॉपिक है ए सिर्फ एही गल जड़ी है असी तौड़े तक पुंचाना चानने हैं के शबद जड़ा है ए शरीर नहीं है जिमें क्रिस्चैनिटी दे विचिना नहीं किया है के देही नल जुड़ गया सेम थिंग असी शरीरा नल देहा नल जु अननु तो ओ जड़ों असी गाल कर देहा ना धरम दी तो एकदम कहा देने ने तब बहुत पुराना ख्याल है दक्या नी उसी ख्याल ने वो साड़े नाल सेमत नहीं हुंदे असी यसे लई जिनने मी तुसी सलेब से देखे होने नसी जितने मी गुरु गुरु गंसे अमनल पुरुत्त कास्या गुरु गंसे शर्त यह है कि आसे इसनों पढ़िये, इसनों समझे और इसनों लेव लविये, लेव करिये, तो ए आज दे आज दोनों टोपिक भुलना चुक कांदी किमा, वाहे गुजी का खाल्सा, वाहे गुजी की फत्य है.